Welcome back, एक और बार फिर से हाजिर हूं मैं आप सभी के लिए और एक नया अपडेट लेकर। तो जैसे कि हम पिछले कुछ दिनों से देख रहे हैं, लगभग हमें हर ब्रांड की तरफ से अनाउंसमेंट देखने मिल रही है उनके अपकमिंग टीवीज को लेकर। तो इस बार यहाँ पर पक्का है कि इस फेस्टिव सीजन टीवीज की बारिश होने वाली है इंडियन Smart tv market में। लेकिन एक बात यहाँ पर ज़रूरी है, इसमें आपको बहुत से काम के टीवीज देखने मिलेंगे और बहुत से नाम के टीवीज देखने मिलेंगे। अब कौन से नाम के हैं, कौन से काम के हैं, इसको जानने के लिए आप मेरी वीडियोस को देखते रहना, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। जब टीवीज लॉन्च होगी मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी टीवी आपको लेनी चाहिए और कौन सी टीवी आपको नहीं लेनी चाहिए। बाय the way, यहाँ पर अब Realme की तरफ से भी अनाउंसमेंट आ चुकी है कि भैया हम भी इस फेस्टिव सीजन अपनी और एक नई टीवी को लॉन्च करने वाले हैं। इससे पहले अगर आपको नहीं पता है तो बता दूं, इससे पहले Hisense की अनाउंसमेंट हो चुकी है उनके नए 55 इंच QLED TV को लेकर। Nokia की completely new smart TV series आने वाली है 2021 की विद JBL speakers और एंड्रॉइड टीवी 10। इसी के साथ में Redmi की 32 इंच और 43 इंच फुल HD TVs आने वाले हैं। इसके अलावा Acer की भी आपको पूरी कंप्लीट Smart tv रेंज देखने मिलने वाली है 32 इंच से लेकर 70 इंच तक। लेकिन फिलहाल जो स्पेसिफिकेशन सामने निकल कर आए हैं Acer टीवीज के, वो मुझे उतना ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं लग रहे हैं। बहुत ही बेसिक स्पेसिफिकेशंस हैं और कंपटीशन के हिसाब से अगर कंपेयर किया जाए तो Acer के जो टीवीज़ है वो काफ़ी पीछे लग रहे हैं मुझे, और प्राइसिंग भी उनकी काफ़ी ज़्यादा लग रही है। Acer के ऊपर भी मैं एक डिटेल वीडियो लेकर आने वाला हूँ, बिकॉज टीवी के जो स्पेसिफिकेशंस वगैरह हैं वो अभी हाल ही में ही सामने निकल कर आए हैं, तो उस पर भी एक डिटेल वीडियो में बात किया जाएगा। आप मुझे बताइए कि क्या मैं एक detail opinion video Acer TVs के लिए लेकर आऊँ या फिर नहीं। वेल, यहाँ पर इस लिस्ट में अब Realme का भी नाम जुड़ चुका है, तो Realme की भी नई टीवी लॉन्च होने वाली है 24 Sept को इंडियन मार्केट में, और इस टीवी का नाम है Realme Neo। ये 32 इंच की टीवी होने वाली है HD ready resolution के साथ। और यहाँ पर अगर बात करी जाए टीवी के डिस्प्ले की, तो यहाँ पर आपको TUV Rheinland low blue light certification मिलता है, यानी कि जो टीवी है ये हार्मफुल ब्लू लाइट्स काफ़ी कम इमिट करती है, जो कि आपके आंखों के लिए सेफ होने वाला है। तो ये एक यहाँ पर फीचर हाईलाइट किया गया है। बाकी डिस्प्ले ब्राइटनेस और बाकी सारी चीज़ों के बारे में कोई जिक्र अभी तक नहीं किया गया है। इसके अलावा इस अपकमिंग टीवी में आपको 20 वॉट के स्पीकर्स मिलेंगे, डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट आपको मिल जाएगा। 20 वॉट के स्पीकर्स आपको डिसेंट ऑडियो देते हैं और अगर आपका रूम छोटा है तो आपको अच्छी ऑडियो क्वालिटी मिल जाती है। वेल, Realme के कुछ टीवीज मैंने यूज़ करे हैं, लेकिन उनमें आपको 24 वॉट के स्पीकर्स मिलते हैं, लेकिन इसमें आपको जो है 20 वॉट के स्पीकर्स दिए जाएंगे। इसी के साथ यहाँ पर अगर हम बात करते हैं इस टीवी के ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो जो इमेज है इसे देखकर क्लियरली पता चलता है कि ये जो अपकमिंग टीवी है ये बिल्कुल भी एंड्रॉयड टीवी नहीं होगी। जहां तक मुझे लग रहा है यहाँ पर आपको लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम मिलने वाला है, और यहाँ पर इन्होंने हाईलाइट किया है कि इसमें आपको यूट्यूब बिल्ट इन मिलने वाला है और बाकी सारे ऐप्स के बारे में कुछ जिक्र नहीं किया गया। और टीवी में आप क्लियरली देख सकते हैं कहीं पर भी आपको अमेजॉन और नेटफ्लिक्स का लोगो नहीं देखने मिल रहा, तो इस वजह से मुझे लग रहा है कि शायद से आपको इस Realme की टीवी में सिर्फ यूट्यूब और कुछ गिने चुने छोटे मोटे ऐप्स का ही सपोर्ट मिलेगा, बाकी जो पॉपुलर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स है शायद से ही उनका आपको सपोर्ट देखने मिले। तो मेरे हिसाब से ये जो एक टीवी होगी ये Realme की टीवी बजट कैटेगरी की टीवी होने वाली है, बिकॉज कुछ महीनों पहले ही Realme ने अपनी एक नई 32 इंच टीवी लॉन्च करी थी जो कि फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ आती है और उस टीवी की करंटली प्राइसिंग उन्नीस हज़ार रुपये है और वो टीवी काफ़ी अच्छी है। मैंने खुद Realme की टीवी यूज़ करे हैं। अगर मैं Realme को एम आई और वन प्लस जैसे पॉपुलर ब्रांड से कंपेयर करूं जिसके लिए लोग पागल हैं, तो वन प्लस और Realme में आपको सॉफ्टवेयर काफ़ी अच्छा मिल जाता है, लेकिन पिक्चर क्वालिटी में वो ब्रांड्स पीछे रह जाते हैं। लेकिन Realme में यहाँ पर मैंने देखा है कि ये पिक्चर क्वालिटी पे ज़्यादा फोकस करते हैं और सॉफ्टवेयर फीचर्स आपको उतना ज़्यादा नहीं अच्छे मिलते, लेकिन जो पिक्चर क्वालिटी वो अच्छी मिलती है। तो Realme के जो ऑलरेडी दो टीवीज़ अवेलेबल है वो काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी देते हैं। और मुझे जहाँ तक लग रहा है कि ये जो नई अपकमिंग टीवी है, नियो टीवी है, ये शायद से पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर जो है होने वाली है। मेरे हिसाब से बारह या फिर पंद्रह हज़ार रुपये तक की जो है इसकी प्राइसिंग हो सकती है। यहाँ पर आपको एंड्रॉइड नहीं मिलने वाला है, लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगा। बेसिकली जिनका बजट कम है, जो कि एक बजट टीवी लेना चाहते हैं, उनके लिए एक अच्छा ऑप्शन निकल कर आ सकता है। वेल अब ये अच्छा होगा या नहीं होगा ये जब टीवी टेस्ट करेंगे तभी हम बता सकते हैं। तो अगर इसकी प्राइसिंग ठीक ठाक होती है, अगर ये जो टीवी है जिस हिसाब से स्पेसिफिकेशन अभी तक सामने निकल कर आए हैं उस हिसाब से अगर इस टीवी की प्राइसिंग बारह तेरह तक होती है तो मैं बाय करने की कोशिश करूंगा, बिकॉज मुझे पता है जब से टीवीज़ की प्राइस बढ़ना शुरू हुई है तब से बहुत सारे लोग जो है वो टीवी नहीं ले पा रहे हैं। बिकॉज ये जो आजकल आप टीवीज़ देख रहे हैं जो कि बीस हज़ार इक्कीस हज़ार रुपये के मिल रहे हैं, उन टीवीज़ की प्राइसिंग एक साल पहले बारह हज़ार रुपये थी। तो लॉकडाउन के दौरान टीवी के प्राइजेस तो काफ़ी ज़्यादा बढ़े, लेकिन लोगों की इनकम तो नहीं बढ़ी, बढ़ी है। और इस वजह से जिनका बजट पंद्रह हज़ार रुपये तक का है, बारह हज़ार रुपये तक का है, उनके पास कोई अच्छा ऑप्शन है नहीं मार्केट में। तो डेफिनेटली मैं आपके लिए इस टीवी को ज़रूर टेस्ट करूँगा अगर ये सही प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होता है, और मैं बाय करूँगा और आपके लिए डिटेल रिव्यू करूँगा और फिर जानेंगे कि क्या आपको बाय करना चाहिए या फिर नहीं। तो बस ये था अपडेट इस नए टीवी को लेकर। एंड ऐसे ही वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी अगर आपको अपने क्वेश्चन का आंसर यूट्यूब पर नहीं मिल रहा है, आप स्मार्ट टीवी लेना चाहते हो या फिर कोई भी अदर इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस लेना चाहते हो, तो आप मुझे Instagram पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मैं आप सभी के लिए हमेशा अवेलेबल हूँ। एंड Instagram की जो आईडी है वो आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ और कुछ रिकमेंडेड टीवीज़ की लिस्ट भी आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप उन्हें अभी चेकआउट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।